स्ट्रम रोजगार्थ ता सामाजिक शुरक्षा मंत्री गोकर्ण बिष्टले मलेशियाले नेपाल संग अनुमती नली एक तरफी सम्यंत्र स्तापना गरेकू र सम्यंत्रले स्ट्रमिक बाटा गईर कानिनी रुपमा अतिरिक्त सुलका उठायका भंदै मलेशियामा स्ट्रम स्ट्रमिक लाई अतिरिक्त आर्थिक भार थपेको फंदै स्वास्त्य परिक्षण का नाम्मा धन्दा चलाउँदे आयका तिन दर्जन भंदा बड़ी बेवसायलाई पक्राउँ गरेको थियो तेस लगते सरकाले मलेशिया संग कातिक बार गते कामदार पठाउँदा कुनेपनी सुलका नलागने लेवी नलागने करार को अबदी तिन बर्ष र रहा धानी आफैसंग राखन पाउने लगायात का समझवता गरियो समझवता भयको पांच मैना बिती सक्दा समेथ नेपाली कामदार मलेशिया जाना नपायको भनी गुनासो गरी रहादा सम्मंदित मंत्रा लए भने मौन बसे को सब प्रसीडियार को पुर्यार में आयकायको अब रोद हरुलाई करी अखटावने बने राख्ता में होंच चालफल में होंच यो अभीलम में यो शक्की नेवीत्ती यो कारि प्रायरमाउंच नेपान सरकार यो चाने सुचारू गर्ने कुरायमा आमी तत पर्चन प्रतिबंदा शें। सुनमसंजवता कष्षीन निनिये कामजाद सरकार यो है तो है स्रममसंजवता को चाहिए MOU भीत्रकर रायरा और MOU भाय पचे गठित ज्वैन ओर्किंग गूरॉप प्रति लिए। लनीका कुड़ आरो त्याह इसपे जोनी सो. मलेशिया का लागी स्ट्रम स्विकृती रोकिये संगाई एक लाख नेपाली कामदार रतीन का परिवार प्रभावीद फ़ायका सन। एता राज्येले उनी हरुबाट प्राप्त गर्ने करिब अड़ाई खर्व रेमिटांच समेत गुमा आयको छा। एस तर्फ नत सरकार गंबीर देखियेको छा। नत कामदार संग रकम असुलेर बसे का बैदेशिक रोजगार बेवसाई ने गंबीर देखिन छा। एस तर्फ संबंदित मंत्रा लेले ब्याजमा उठायेको रकम फिरता गर्न नसकने अबस्तामा पुगे का स्वामिक को उद्धार का लागी कीत स्वाम स्वुईकरिती खोलनु पर्च नभाय कामदार ले तिरेको रकम को हर्जना तिरनु परने हुँच्छ। किसूर तहाल को रिपोट